नमस्कार प्राइम नियूज 24 में आपका स्वागत है मैं हूँ अग्रिमा जादौन सूचना प्रोधगी के इस यूग में एक कदम और आगे बढ़ाते हुए हर्यान सरकार ने एक बर फिर कोविड-19 में हमारी संकट को एक अफसर में बदलते हुए आज मुख्यमंत्री मनुहर लाल ने नई सेक्षिनिक सत्र में सनातक पार्ट कर्मों के प्रवेश के लिए एक ओनलाइन एड्मिशन प्लैटफॉर्म लॉंच किया इस प्लैटफॉर्म के माध्यम से चात्र गर बैटे ही प्रवेश प्रक्रिया पूरी कर सकेंगे इसके अलावा मुख्यमंत्री ने चात्रों के किसी भी प्रवेश संबंदी प्रशनों को हल करने के लिए अपनी तरह का पहला शेक्षिनिक वाट्सेप चैट बॉक्स आपका मित्र भी लॉंच किया साथी उच्चतर सिक्षा विभाग का नया वेब पोर्टर 158 सरकारी कॉल कॉलेजों को और विश्व विद्यालों के स्तर को भी उपर उठाने का प्रयास किया जाना चाहिए इसके साथ ही चात्रों के तक्निकी कोशल को भी बढ़ावा देना चाहिए उन्होंने कहा कि विदेशी विश्व विद्यालों को भी हर्याना में अपना केंपस थापित करन कि दिशा में बढ़ाना होगा सिख्षा मंतरी कवरल पॉल ने कहा कि ओनलाइन सिस्टम प्रवेश प्रक्रिया को सुद्रण और पारदर्शी बनाएगा उन्होंने उच्चतर सिख्षा विभाग के अधिकारियों और कमचारियों की भी सराहना की जिन्होंने इस ओनलाइन प्ल प्रोट साहन देने 15 किलो मीटर के दाइरे में कॉलेजों को स्थापित करने राज के युवाओं में सिक्षा और कोशल को बढ़ावा देने जैसी विभिन पहल की गई हैं उन्होंने कहा कि सरकार ने 1000 नए स्कूल खोलने का फैसला किया है हमारा ध्यान बच्चों को रोजग के योग बनाना है प्रदेश में नई मॉडल संस्कृति विद्याले भी खोले जाएंगे प्राइम न्यूस 24 के लिए ब्यूरो की रिपोर्ट आज किस शिक्षा मंत्री जी ने किसी भी व्यक्ति उसका जो संस्कार है उसका जो श्रणी ना पिजाती है उसकी शिक्षा से ना पिजाती है कोई झी देश हो प्रदेश हो उसका विकास ओऑस के अच्छे नागरिक के उपगבर और निर्भ गरता है नागरिक जितना अच्छा होगा जितना नर्मित होगा जितना उंच्ष निका होगा उंना हिसा student cuz अपना आखे कर पाया गिए हमको हर्याना के नाते से एक बात सामने रखने हैं कि हमारे हर्याना परदेश का हर भालक हर युगा को अच्छा शिख्षित बने संसकारित बने पुनकारी बने ताकि अपने परदेश को आगे बढ़ा सके इसी दिर्शी से हमने शिक्षा में बहु और चाहे पर सेकंटिस आजोकेशन हो या उच्छिक्षा हो, सभी पर हमको ध्रहन देना होगा। उच्छिक्षा में खासतर पर विषेशज्य तपर करने की भी अफनी के कला हमको ध्रहन में नहीं चाहिए। कि चाहें हो ज्यान में ज्यान की वात हो गणित की शेक्षा हो समाज के अध्यिन के समाज का साथ सास्तर की वात हो समय को का अध्यन हो सुझ मौंत थो इसके लिए हमने को आगे बढ़ने कारती है कि हम अपने शिक्षा को रोजगार परग बना सके हैं और शिक्षा का एक गुर्वत्ता पुर्ख यह भी शिक्षा होई चाहिए ताके बिश्वर दुनिया को लोग भी शिक्षा के और आखर शिक्षा हों हमने महिलाओं की शिक्षा की बाद जिसे कही 15 किलोमेटर की बाद पूरी की है आगे चल करके इसको और कम दूरी यानि 10 किलोमेटर रख करके भी कुछ नहीं कॉलिज पूरने पढ़ेंगे तो भी हम म प्रियोग हैं और खास करके अभी तो बहुत महत्पूर्ण हो गया यह विश्वर कोरोना का काल चल रहा है और कोरोना काल की शिक्षा पद्दती सामाने वर्षों की तरह नहीं है अब इस पर शिक्षा पद्दती को अदल बदल करके अब यह मालूमनी बिमारी कब तक चलने पर शिक्षा पूरा हो आई टी बेस्ट ऑनले सिस्टम यह सारे कड़े किये जाए इसो भी हम ध्यान दे रहे हैं हमारे द्यार्थियों का स्तर्क से हुच्छा हो कि स्तर्क हो हुच्छा करने के लिए भी हमें टेक्निक्स शिक्षा की स्किल्स इनको बढ़ना पड़ेगा यह सारी कीजें हलांके न्यु एजुक्षिंग पॉलिसी बारतवरिष्टी जो न्यु एजुक्षिंग पॉलिसी 2020 बनी है उसमें हरी जिदा स्माहित हैं उन्हें हमने बहुच्छे की है और भी आगे उनको लागू करना है और मुझे खुशी है कि हर्याना देश का पहला प्रा करना एक अकर लगे ताके वह यहां करके और पतिष्टी पिश्वी डियाले इस राते के रेड़ा में आपने आपको स्थापित करें इसके लिए भी हमें उनको धान करना पड़ेगा इन सब बातों के लिए आज जो हमने जितने भी लूंच किये हैं साय उसकंदर वाट्सप कि अधिये बाता है यह जो है और देश्टिशन आदी जो है वह घड़ बैठे अडमिशन ले सकते हैं उनको कोई भी डॉक्मन लेकर को भुना नहीं पड़ेगा उनको अपनोड़ता है और हमने जितने भी घरवे एड़ने के पाराना है वो उनको तेज की आज से अज स्यू पर दोग की है वह भी आप लोगों ने जनता को बताया हो उसको भी परचारेत दोड़ना चाहिए हमने इस बार इस्टेशन पीज और इस यह भी और इस माप कर दिया है इस बार कोई इस नहीं ले रहे है कोई उनका इप्लिक्शन पीज नहीं ले रहे ताकि जारत्तों के ऊप सब्सक्राइब करेंगे सब्सक्राइब करेंगे चंटा कंशा करेंगे रख्षा करेंगे सब का साथ सब का विकास विद्यार्ति कग माल करना आग अधिश करना है तो सर्कार कें घी THIS नित तरकारं क में था सब आधिकार ऐंटरी गुटा जी आधिअड कर आविट्लह करकिसे रहते होँ इस काम में लगे हैं उनको सब को बहुत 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 वोश्कांब आज ये हमारे लिए बढ़ी खुशी की बात है ये जो चाहर पॉइंट अभी लांच किये हैं और मुक्यमंत्री जी का सुरू से ही कि मतलब सरकार से पहले भी माने मुख्यमंतर जी का बड़ा इंट्रेस्ट इस बात में था कि सारी तिछें प्रकार से ओनलाइन वह ब्रस्टाचार काम जल्दी हो उसके लिए माने मुख्यमंतर जी पहले से करने की जो पहल की इसके लिए मैं सभी दिकारियों को इसके लिए बहुत बदाई देता हूं और माने मुख्यमंतरी जी रहे जिस प्रकार से शिक्ष्या में जिस प्रकार का उनका इंट्रेस्ट है चाहे वो बजट में पैसे देने की बात भी जबाई तब यूनोंने बहुत प्रकार से बेटियों की शिक्ष्या देने के लिए उन्हें जितने कॉलेज खुल यानि कि पिछले पूरे टाइम में पचत्ता है और चान में मेरा ख्याल से शैदी देश में कहीं ऐसा हो कि इस परकार की नीती बढ़ाई गई हो कि 15 किलो मिट्स से दूप कोई भी बिटिया पड़ने के लिए नहीं जाएगी तो यह बहुत अच्छा काम माने मुख्यमंद्री जी ने किया और इसके परिणाम आज आपके सामने इसी प्रकार से माने मुख्यमंद्री जी कुशल मारक दर्सन में हमने राज्या में ऐसे काल्जियों और विश्मद्रावि़यों कَ एक अच्छा नेटवरक त्यार किया जो सिक्षानिती 2020 के अन रूप है जो सिक्षानिती 2020 में जो प्रस्ता आगे रखे गए हैं तो माने मुख्य मंत्री जी उन पर पहले ही उन पर माने मुख्य मंत्री जी ने काम शुरू कर दिया था और काफी कुछ दिया कर लिए ताके वो रोजगार के लिए ना गुं में बलके रोजगार देने वड़े बड़े तो इस सारी निती पे अमारे सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है और हमारा लक्षे जो है बेतर परिडाम देना और वो बेतर परिणाम के लिए जिस प्रकार का प्रियास माने मुख्यमंत्री जी के मारक दर्सन में चल रहा है चाहे वो संस्कृती प्रियास किया आज की प्रिस्टियों में रहेगी समय की बच्चत भी होगी हर दिश्टी से बहुत इस रहानी है तो मैं इसके लिए बदाई देता हूं और माने मुख्यमंत्री जी का बारवेक्त करता हूं कि उन्होंने आज हमें सीरवाद देने का यह जो से मैं निकाड़ा तो उनके लिए मैं उनका बारवेक्त करता हूं जन्यवाद जहिए